आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, हम इंस्टाग्राम किसी की भी रील को अपने मॉंबाइल फोन की गैलरी में कैसे सेव कर सकते हैं, बहुत ही सरल तरीका बताएंगे, बहुत छोटी सी वीडियो है, यार वीडियो को पुरा कम्प्लीट देखना, इंस्टाग्राम र जैसे हमें इस reel को डाउनलोड करना है सबसे पहले आपको share वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने यह page खुल जाएगा आपको नीचे की तरफ add to story simply आपको इस पे क्लिक कर देना है यहाँ पर कुछ देर loading लेगा आपके सामने यहाँ पर option आजाएगा three dots simply आपको three dots पे क्लिक कर देना है और यहाँ save पे क्लिक कर देना है यहाँ पर processing चलेगी देख जाएगा video save दोस्तों हमारी video यह save हो चुके है simply आप हम अपने phone की gallery में जाके चेक करते है हम अपने phone की gallery में चलते है gallery को open करेंगे यहाँ पर हमारी instagram reel यह download हो चुके है दोस्तों अब हम आपको दूसरा तरीका बताते हैं फिर से हम अपने instagram पे चलते हैं यहाँ से back चले जाना है फिर यहाँ से back जाएंगे दोस्तों हम एक और video यहाँ से select कर लेते हैं करेंगे और यहाँ कोपी लिंक आपको सिंप्ली कोपी लिंक कर लेना है आपको अपने phone के किसी भी chrome browser में चले जाना है मैं यहाँ से back जाता हूं और यहाँ से मैं अपने chrome browser को उपन कर लेता हूं chrome browser को उपन करूंगा यहाँ से back जाऊंगा सिंप्ली आपको यहाँ पर search कर देना है Instagram Reels Download आपको यहाँ डाउनलोड पर क्लिक कर देना है आपके सामने यहाँ पर डेर सारी साइड आ जाएंगे आपको यहाँ से फस्ट वाली को उपन कर लेना है और यहाँ से जो Instagram से हमें link copy किया सिंप्ली हम यहाँ पेस्ट करेंगे और यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करेंगे आपको थोड़ा नीचे जाना है यहाँ पर आपको अप्सन मिल जाएगा डाउनलोड वीडियो आपको इस पर क्लिक कर देना है हमारी वीडियो डाउनलोड होनी स्टार्ट हो चुकी है यह आपके इंटरनेट पर डिपेंड करते की वीडियो डाउनलोड होनी में कितना टाइम लगेगा हमारी वीडियो डाउनलोड हो चुकी है फुल एचडी में सिंप्ली फिर से हम अपने फोन की गैलरी में चलते हैं और यहां पर चेक करते हैं फिर से हमारी वीडियो डाउनलोड हो चुकी है दोस्तों बहुत ही असानी से आप इंटर्ग्राम रील को डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल एकन को भी प्रेस कर देना